पुलिस को मिली जानकारी के अनुसार तीनों आरोपी लगातार अपने छिकाने बदल रहे थे पिछले साथ दिनों बे वो गिरफ्तारी से पहले मध्योप्रदेश के चुनाओं में गए थे उसके बाद राजधानी लक्नों बे पहुंचे थे इस पीच पुलिस ने लगातार उनके नंबर सर्विलेंस पर रखे थे जिससे उनको ट्रेस किया जा सके साथ दिन बीदे जाने के बाद जब कोई आक्शन नहीं हुआ तो आरोपी को लगा कि अब पुलिस उनको नहीं किरफ्तार करेगी ऐसे में वो आराम से अपने अपने घरों को लोटाए लेकिन लोटने के बाद ही पुलिस ने शिकन जकस्तिया और तीनों को उठा लिया आरोपी इतने शातिर थे कि उन्होंने जाच को भटकाने के लिए घटना के दिन प्रयोग होने वाली बुलिट पर नंबर प्लेट नहीं लगा रखी थी लेकिन बात में ये नंबर प्लेट लगा दी बुलिट बाइक कुनाल पांटे की बताई जा रही है वो पारशत का चुनाव लणने की तयारी कर रहा था दो साल पहले उसकी शादी हुई थी उसके ससुर पहले से पारशत है अब वो खुद पारशत बनने का प्लान बना रहा था वहीं दूसरे आरूपी अबिशेक चोहान और आनंद के खिलाफ मारपी टाइप के मुकद में पहले सिदर्ज है वो इंटर की पढ़ाही कर रहा है उसके पिता और वो साड़ी चुपाई का काम करते है जबकि तीसरा आरूपी सक्षम पटेल कॉडिया आस्पताल में जारी कर रही है पूछ ताज में कया और खुलासे हो सकते हैं जाज के बाद गैंक्स्टर के तहट भी कारवाई हो सकती है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24